हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। हम बात कर रहे हैं अपने Footprints Without Feet बुक के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। हमने आपके एग्जाम में आने वाला जो 7 मार्च को इंग्लिश का पेपर होने वाला है, उसमें आने वाला 17वां प्रश्न जो 5 नंबर का होगा उसके क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। उसके बाद में 18वां जिसमें आपसे 3 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, इसमें 2 पूछे जाएँगे, एक करना होगा 5 नंबर का, और इसमें आपसे 3 क्वेश्चन पूछे जाएँगे जो 2 करने होंगे आपको 4 नंबर के, दो दो, ठीक है ना, दो दो नंबर के होंगे 4, ये 9 नंबर हो गए। और लास्ट में हम अभी डिस्कस करेंगे 19वां क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आपके इस बुक के सभी मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यूज, ठीक है, उनसे बाहर आने का चांस ना के बराबर, क्योंकि जो क्वेश्चन बैंक जारी किया गया आपके बोर्ड द्वारा उसी में से उन सभी का सोल्यूशन हम देखेंगे, ठीक है। तो आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके जो ईमेल, स्टोरी, लेटर, एप्लीकेशन और पैराग्राफ, वो सभी का सोल्यूशन, ग्रामर के टॉपिक सबका सोल्यूशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है ना। और आपको सभी सब्जेक्ट के जो सोल्यूशन है वो भी यहाँ पर मिलेंगे, तो नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अपना 19वां क्वेश्चन, जिसमें आपको ऑप्शन चुनना होगा, ठीक है, 3 क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, और आपको, अ, ऑप्शन करेक्ट चुनना, वहाँ पे आपको 3 मार्क्स मिल जाएँगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है अपना, Mrs Pumphrey was worried about Tricki because he looks. Tricky के बारे में चिंतित थी मिसेस पम्फ्रे क्योंकि ट्रिकी दिखता था, कैसा दिखता था? लीन एंड थिन, लीन तो बिल्कुल नहीं दिख रहा था, ऑप्शन गलत, ठीक है। ओवर एक्टिव ऐसा भी नहीं था, ऑफेंसिव नहीं, लिस्टलेस एंड अनवेल ये नजर आता था, ठीक है ना। तो डी ऑप्शन अपना यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mister Herriot was a, Mister Herriot कौन थे? Mrs Pumphrey's family member, member थे, या ए वेटरनरी सर्जन, ये ऑप्शन करेक्ट हो गया। वेटरनरी सर्जन यानी क्या थे? अ, पशु चिकित्सक थे, एक सर्जन थे जानवरों के, ठीक है ना। बाकी ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। चाइल्ड स्पेशलिस्ट नहीं थे और उनके, अ, ये जो भी लिखा ये भी नहीं थे, ठीक है ना। अगला देखिए, मिस्टर जेम्स हैरियट वॉज, वो थे, मिस्टर हैरियट किस टाइप के थे? More rich than Mrs Pumphrey, Pumphrey से ज़्यादा रिच थे? नहीं, ऐसा तो नहीं था, ठीक है। Less rich than Mrs Pumphrey, हाँ ये बात है। अगला ऑप्शन देखते हैं, as rich as Mrs Pumphrey, नहीं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा अपने, बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What kind of person was Mister James Herriot, किस प्रकार के व्यक्ति थे, ठीक है ना। हैरियट किस प्रकार के व्यक्ति थे? A corrupt and clever man, corrupt और क्लेवर थे, या सिली एंड सेंसलेस पर्सन, या फिर tactful एंड स्किल्ड, uh, veterinary surgeon, ठीक है। तो ये हो जाएगा चतुर और काफ़ी हुनरमंद एक वेटरनरी सर्जन थे, ठीक है ना। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, How long did Tricki live at Mister Herriot's hospital, hospital में कितने समय तक के लिए रहा था वो? अ वीक, फोर्टनाइट, अ मंथ या 20 डेज। तो हम कहेंगे बी ऑप्शन करेक्ट होगा, अ फोर्टनाइट, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन, द थीव्स स्टोरी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है।
Hari Singh was a, Hari Singh थे, क्या थे वो साहब, क्या थे? राइटर, थीफ या लेबरर या टेक्नीशियन? तो हम कहेंगे वो एक थीफ, ठीक है ना, थीफ थे हरि सिंह, ठीक है। How old was Hari Singh, age क्या थी इनकी? तो ये थे अपने 20, 15, 25 या 30। तो आप कहोगे 15 ईयर्स ओल्ड, ठीक है, 15 साल का लड़का था ये, ठीक है। अगला है, in this story the word I refers to the narrator. यहाँ पे जो आई है ना, ये किसके लिए आ रहा है? अनिल के लिए, हरि सिंह के लिए, रस्किन बॉन्ड के लिए या नन ऑफ these? तो हम कहेंगे ये किसके लिए आ रहा है? ये आ रहा है अपने हरि सिंह के लिए, ठीक है। इस चैप्टर के लास्ट में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके बाद में आपको सारे जो चैप्टर्स के जो राइटर है अपनी स्टोरियों के, उन सभी स्टोरीज के राइटर के नाम भी दे रखे, क्योंकि आपको ये अच्छे से तैयार होने चाहिए, ठीक है। अगला देखते हैं, how old was Anil. Anil की उम्र क्या थी? 30, 40, 25 या 35? तो हम कहेंगे 25 साल, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Ausable was a pen. Ausable क्या थे? A soldier, writer, secret agent या अपने प्रेस रिपोर्टर? तो आप कहोगे प्रेस रिपोर्टर नहीं थे, वो क्या थे? सीक्रेट एजेंट थे, ठीक है ना। सीक्रेट एजेंट कौन? ऑजेबल, ठीक है। अगला है, from his personality look Ausable appeared, appeared क्या एज एन अ, वो दिखने में कैसे व्यक्ति लग रहे थे? पुलिस वाले, एक्टर, कॉमन मैन या ऑफिसर? तो हम कहेंगे दिखने में कॉमन मैन जैसे, एकदम गोल मटोल मोटे से, हाइट भी कम, लेकिन थे क्या? सीक्रेट एजेंट, ठीक है। What was the name of the man present in Ausable's room ahead? Ausable के कमरे में जो उनको आदमी मिला वो कौन था? तो वो एक कौन था? उसके जैसे एक सीक्रेट एजेंट था जिसका नाम क्या था? मैक्स, ठीक है ना, मैक्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who had pistol in his hand? किसके हाथ में पिस्टल थी? तो हम कहेंगे किसके हाथ में थी? अपने मैक्स के हाथ में थी। अगला है, Ausable was living in Paris for more than, more than कितने साल हो गए उसको पेरिस में रहते? तो कितने साल हो गए थे उनको? हो गए थे 10 साल, 20 साल, 30 साल या 32। तो हम कहेंगे करेक्ट आंसर होगा अपना 20 ईयर्स, 20 साल। Ausable can speak French and German. Ausable है वो फ्रेंच और जर्मन बोल सकता था, ठीक है। कैसे? फ्लुएंटली, इजीली, डिफिकल्टली या फिर है अपने नन ऑफ these. तो ऑप्शन हो जाएगा फ्लुएंटली। फ्लुएंट वो जर्मन और फ्रेंच बोल पाते थे और उनका जो एक्सेंट था वो अमेरिकन था, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्लुएंट, ठीक है। इसके बाद में आपको जो अपनी फर्स्ट बुक है, ठीक है ना, उसके सभी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर, जो आपके पोइम्स है उन सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सारे मिलेंगे आपको, ठीक है ना। चलिए देखते हैं आगे क्या है। फिर है अपना a question of trust chapter के MCQs. Horace Danby was a skilled, Horace Danby skilled यानी एक कुशल था, क्या था? गोल्ड स्मिथ, ब्लैक स्मिथ, थीप या लॉक स्मिथ? तो हम कहेंगे वो था एक लॉक स्मिथ, ताले बनाने वाला व्यक्ति, ठीक है। अगला है, How old was Horace Danby? Age क्या थी हॉरेस डैनबी की? चालीस, पचास, सिक्सटी या फिफ्टी फाइव ईयर्स। तो उनकी एज क्या थी? तो हम कहेंगे वो थे पचास साल के व्यक्ति, ठीक है ना, fifty years old. How long did Horace study the house for Soot Grover Shotover Grange? Shotover Grange के घर को हॉरेस डैनबी ने कितने समय के लिए देखा या पढ़ा या उसके बारे में जो था आर्टिकल वगैरह में पढ़ा था? तो करेक्ट ऑप्शन क्या लिखेंगे? One week, one month, two weeks या फिर है टेन डेज। तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपना यहाँ पे टू वीक्स, ठीक है, लगभग दो सप्ताह तक उसने इनके घर के बारे में पढ़ा था, ठीक है। How old was landlady of the house? जो इस घर में जहाँ ये चोरी करने जाते हैं उस घर की लैंड लेडी जो ओरिजिनल थी वो कितने साल की थी? तो sixty years old, fifty years old, sorry forty years old, fifty years old, sixty years old और सेवेंटी ईयर्स ओल्ड। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपना सिक्सटी ईयर्स ओल्ड, साठ साल की वो एक वृद्ध महिला थी, ठीक है। अगला जो चैप्टर है अपना Footprints Without Feet, इसके most important question. Whose footprints were on the step? सीढ़ियों पे किसके पाँव के निशान थे? मिसेज हॉल्स या फिर मिस्टर जेफर्स, ठीक है, मिस्टर डेविड्स या ग्रिफन्स। तो ग्रिफन, ठीक है ना, ग्रिफन जो एक साइंटिस्ट था उसके पैरों के निशान वहाँ पे थे, ठीक है। ग्रिफन वॉज अ क्या था? डॉक्टर, टीचर, बिजनेसमैन या साइंटिस्ट? तो ऑप्शन हो जाएगा डी, साइंटिस्ट, ठीक है। Who had discovered a way to make the human body transparent? Transparent यानी पारदर्शी, यानी इनविजिबल, गायब बनाने वाले व्यक्ति कौन थे जिसने डिस्कवर कर लिया था गायब करना? तो न्यूटन, ग्रिफन, फ्लेमिंग या डॉल्टन? तो आप कहोगे ग्रिफन, ऑप्शन हो गया बी करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The local inn, इन यानी होता है सराय, जहाँ पे ठहरने की व्यवस्था होती है, होटल वगैरह ऐसा। बिलोंग टू, ये किसका था? तो करेक्ट आंसर होगा अपने क्या ऑप्शन क्या है? Mrs Hall, Jeffers, Mister Patch या नन ऑफ these. तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपने मिसेज हॉल, ऑप्शन हो जाएगा ए करेक्ट, ठीक है। अगला देखते हैं, Drury Lane was famous for. ये जो ड्यूररी लेन थी ये फेमस थी किसके लिए? डॉक्टर्स के लिए, बिजनेस सेंटर्स के लिए, बुक स्टोर्स के लिए या थिएटर के लिए? तो ये अपने किसके लिए फेमस थी? थिएटर के लिए, जहाँ से अपने इन्होंने जो ग्रिफिन था इन्होंने क्या चोरी कर लिया था, मफलर वगैरह और फॉल्स नोज, नकली नाक, ऐसी सारी चीज़ें यहाँ से इसने चुराई थी, ठीक है। अगला है the making of scientist, इसके most important questions. What was the age of Richard when his first article was published? जब इसका फर्स्ट आर्टिकल पब्लिश हुआ तब इसकी एज क्या थी?
बीस साल, बाईस साल, ट्वेंटी टू ईयर्स ओल्ड या फिर ट्वेंटी फोर ईयर्स ओल्ड या ट्वेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड। तो इसकी ओरिजिनल एज क्या थी उस समय? एज थी अपने ट्वेंटी टू ईयर्स ओल्ड, ठीक है। अगला देखते हैं, Richard was grew up in, इसका ग्रू अप कहाँ हुआ था, मतलब ये बड़ा कहाँ हुआ था व्यक्ति? तो कैलिफोर्निया, अटलांटा या पेंसिल्वेनिया या अपने नन ऑफ these. तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपना पेंसिल्वेनिया, ठीक है ना, जो यूएसए के अंदर जगह है पेंसिल्वेनिया, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। The book the travel of Monarch X was gifted to Richard by his, ये गिफ्ट किसने दी थी रिचर्ड को? तो ऑप्शन होगा करेक्ट अपना मदर, ठीक है, उनकी माँ ने ये दी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन अपना द नेकलेस, ठीक है ना, मटिल्डाज हस्बैंड वॉज अ और एन, मटिल्डा के हस्बैंड क्या थे? एक डॉक्टर, इंजीनियर या क्लर्क या टीचर? तो आप कहोगे वो एक क्लर्क थे, ठीक है। फिर है Matilda's husband work in department of, कौन से डिपार्टमेंट में काम करते थे? वाटर सप्लाई, एजुकेशन, हेल्थ या पब्लिक वर्क्स? तो हम कहेंगे एजुकेशन डिपार्टमेंट में वो एक क्या थे? क्लर्क थे, ठीक है। Matilda's husband had saved 400 francs to buy, उन्होंने 400 फ्रेंचेज बाय किए थे, खरीदे थे, वो किस लिए, क्या कारण था? टू बाय मतलब क्या खरीदने के लिए खरीदे थे, रखे थे अपने पास, जो पैसे थे ना वो सेव किए थे ना, क्यों बचाए थे ना, ऐसा है क्वेश्चन। तो आंसर में ऑप्शन है बाइक, नेकलेस, गन या हाउस। तो उनको एक गन खरीदने की इच्छा थी, ठीक है ना, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला है Matilda sold the necklace, borrowed the necklace from her friend. Matilda ने जो बोरो किया था यानी उधार लिया था नेकलेस, वो किससे लिया था? Ma'am Forestier, ma'am Jennifer, ma'am Annie या नन ऑफ these. तो हम कहेंगे ये फॉरेस्टियर से लिया था इसने, ठीक है ना, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है Matilda and her husband bought the necklace for, उन्होंने जो ओरिजिनल ये खोने के बाद जो नेकलेस खरीदा उसकी एक्चुअल प्राइस क्या थी? थर्टी थाउजेंड फ्रेंचेज, थर्टी सिक्स या फिर ट्वेंटी या फिर फोर्टी सिक्स। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? थर्टी सिक्स, ठीक है ना, बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। फिर अगला देखते हैं भोली चैप्टर से important question, how many children did Ramlal have, Ramlal के कितने बच्चे थे? तो रामलाल कितने बच्चे थे? ऑप्शन है टू, फोर, सिक्स, सेवन। तो हम कहेंगे सेवन, ठीक है ना, सेवन हो जाएगा correct option. What was the real name of Bholi, Bholi का रियल नेम क्या था? नर्मदा या सुशीला, सुलेखा या सुरुचि? तो हम कहेंगे सुलेखा। रियल नेम क्या था? Sulekha. At what age did Bholi fall off from the cot, her cot, अपने वो चार पाए से जब नीचे गिरे थे उस समय उसकी एज क्या थी? Ten months, ten years, twenty weeks या टेन वीक्स। तो करंट, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब वो गिरी उस समय वो टेन मंथ्स की थी, सिर्फ दस महीनों की थी वो, ठीक है।
How old was Bholi when smallpox attacked her? जब उसको स्मॉल पॉक्स हुआ तब वो कितने आ, मतलब कितने साल की थी, आ, क्या उम्र थी उसकी, ठीक है। वन ईयर, टू इयर्स या थ्री इयर्स या फाइव इयर्स। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपना, वो सिर्फ दो साल की थी उस समय, ठीक है ना, टू इयर्स। अगला है when Bholi was prepared for school, जब वो स्कूल के लिए तैयार थी, she thought that the school was a, तब उसने स्कूल के बारे में क्या धारणा बनाई, क्या सोचा? स्ट्रेंज पैलेस प्लेस एक अलग ही जगह होगी, डेडफुल प्लेस, नाइस प्लेस या नन ऑफ these, ठीक है ना, क्या सोचा? तो क्योंकि उसको तैयार किया जा रहा था तो उसके मन में आया अरे कुछ तो ये अच्छी जगह ही होगी जहाँ मेरे को ले जाया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है, क्योंकि उससे पहले आज तक उसको इतना तैयार नहीं किया गया था। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा अपने, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला देखते हैं, the behaviour of lady teacher towards Bholi was, Bholi के तरफ जो बिहेवियर था लेडी टीचर का वो कैसा था? फ्रेंडली, अनफ्रेंडली, नॉन कोऑपरेटिव या इम्प्रॉपर। तो आप कहोगे फ्रेंडली बिहेवियर था टीचर का, ठीक है। अगला और अपना जो लास्ट चैप्टर है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद में सभी चैप्टर्स के जो राइटर हैं उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। The book that saved the earth, who is the ruler of Mars, Mars का रूलर कौन था? तो आप कहोगे नूडल, ओमेगा, आयोटा या थिंक टैंक। तो थिंक टैंक करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। फिर है what is the name of nursery book that had saved the earth, वो नर्सरी की कौन सी किताब थी नर्सरी राइमिंग की uh, जिसने पृथ्वी को, अर्थ को बचा लिया था, इन्वेशन जो मार्स वाले कर रहे थे इन्वेंशन हमला उससे। तो लिटिल स्टार, मदर गूस, तो ऑप्शन हो जाएगा अपना बी ऑप्शन मदर गूस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the incident described in the play is related to, ये जो अपने को घटना दिखाई जा रही है ये कौन से ईयर से रिलेटेड है, मतलब कौन से ईयर की बताई जा रही है? तो हम कहेंगे इसको ट्वेंटी फोर्टी सी ई, ठीक है ना, ट्वेंटी फोर्टी सी दो हज़ार चालीस की बताई जा रही है, ठीक है ना, ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है। Which century has been named as the era of the book in the play, इस प्ले में कौन सी सेंचुरी को एरा ऑफ द बुक बोला गया? तो सिंपल सा है ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है, जो बीसवीं शताब्दी उसको बोला गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है the play is being played in, ये जो प्ले है ये कौन सी सेंचुरी में किया जा रहा है? तो करेक्ट ऑप्शन आप लिख दोगे ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है ना, ए ऑप्शन करेक्ट कर देंगे इसमें। अगला और लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद चैप्टर के जो राइटर है उनके बारे में बात करेंगे। When did the people of Mars decide to invade earth, मंगलवासियों ने अर्थ पे इन्वेड हमला करने का विचार कब किया, कौन से सन में किया था? तो ये किया था अपने ट्वेंटी फोर्टी सी में, ठीक है ना।
ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं आगे, जो अपने सभी चैप्टर्स के जो राइटर है उनका नाम आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। और ट्रम्प ऑफ सर्जरी जिनके हैं जेम्स अल्फ्रेड विट, ठीक है। The thief's story Ruskin Bond, इसके राइटर कौन है? Ruskin Bond. फिर है मिडनाइट विजिटर रॉबर्ट आर्थर, ठीक है। फिर है अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट, ठीक है, विक्टर कैनिंग, ठीक है। Footprints Without Feet इनके हैं हर्बर्ट जॉर्ज वेल्स, ठीक है ना, जॉर्ज वेल्स। फिर जो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको बताना द मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट इनके कौन थे? तो रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन, ठीक है। द नेकलेस इनके हैं गे डे मनसू पेशेंट पेशेंट, ठीक है ना। फिर है भोली, इसके हैं के ए अब्बास, ठीक है। The book that saved the earth के हैं क्लेयर बॉयको, ठीक है ना। ये आपको नाम एक बार रिवाइज कर लेना है क्योंकि इनसे आपके क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना। तो ये आपके कंप्लीट हो चुकी है आपकी जो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, ठीक है। अब आपको वो वीडियोस भी मिल जाएंगे जिनके अंदर प्लेलिस्ट में सब कुछ आपको मिलेगा वहाँ पे, ठीक है ना, सभी सब्जेक्ट का भी मिलेगा, ठीक है। जो आपके फर्स्ट बुक है, जो अपने फर्स्ट फ्लाइट है, उनके जो अपने चाहे पोइम्स हो चाहे चैप्टर्स हो, उन सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो भी यहाँ मिल जाएंगे। और सेक्शन सी में जो ग्रामर पोर्शन है उसके वीडियोस भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।